The ultimate channel में आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। जैसे कि मैंने कल वीडियो बनाया था कि डॉग्स के साहस और लॉयल्टी का कोई जवाब नहीं है। डॉग्स अपने ओनर को बचाने के लिए टाइगर से भी भिड़ सकते हैं। अगर आपने कल का वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है। जब किसी डॉग के ओनर पे आ जाए तब तो डॉग अपनी जान देने को तैयार होता है, पर जब बात देश की आए तब डॉग्स की बात ही अलग होती है, डॉग के साहस की बात ही अलग होती है। भारत के के नाइन रेजिमेंट में कई दशकों से डॉग्स अपनी सेवा दे रहे हैं। तीन साल पहले अफगानिस्तान में इंडियन एम्बेसी में खतरा महसूस हो रहा था आतंकवाद का। इंडियन एम्बेसी में हमला होने का अंदेशा था, तभी इंडिया से तीन जवानों को भेजा गया। जवान, इंसान जवान नहीं, डॉग्स जवान। के नाइन रेजिमेंट के तीन साहसी वीर माया, रॉबी और बॉबी, एक लैब्राडोर, एक बेल्जियन मैलिनॉइस और तीसरा डॉबरमैन। इन तीनों को भेजा गया भारत और भारतीयों की रक्षा करने के लिए। तीन साल पहले ये तीनों जब अफगानिस्तान में पहुंचे तो इनको इंडियन एम्बेसी की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी दी गई और कोई भी इंडियन एम्बेसी में खतरा आता था तो सबसे पहले फ्रंट लाइन में ये तीनों खड़े होते थे। ये तीनों स्निफर डॉग है, ये तीनों सबसे पहले जांच करते थे कि कोई बॉम्ब तो नहीं है, कोई बंदूक तो नहीं है, कोई खतरा तो नहीं है। इन तीनों ने तीन साल तक भारत की सेवा की, इंडियन एम्बेसी को बचा के रखा, इंडियन एम्बेसी पे कोई आँच नहीं आने दिया। इंडियन एम्बेसी के जो लोग थे वहाँ पे, जितने भी इंडियंस थे, वो आंखें बंद करके माया, रॉबी और बॉबी पे भरोसा करते थे। तीन साल बाद आज अफगानिस्तान की सिचुएशन अच्छी नहीं है। तालिबान ने कब्जा कर लिया है और खतरा मंडरा रहा है रॉबी, बॉबी और माया पे भी। जब इंडियन एयरफोर्स की पहली फ्लाइट अफगानिस्तान से इंडियंस को और इंडियन एम्बेसी के लोगों को रेस्क्यू करके लेके आई तो आईटीबीपी यानी कि इंडो टिबेटियन बॉर्डर पुलिस के जो चीफ थे एसएस देसवाल, उन्होंने पूछा कि हमारे के नाइन के वॉरियर्स कहाँ है, उनको रेस्क्यू करके क्यों नहीं लाया गया अफगानिस्तान से। इसका इंडियन एयरफोर्स के पास तब कोई जवाब नहीं था, पर एसएस देसवाल ने कड़े इंस्ट्रक्शन दिए कि किसी भी कीमत पे, किसी भी हद तक जाना पड़े इंडियन एयरफोर्स और indian army को, के नाइन के जो तीनों वॉरियर है माया, रॉबी और बॉबी, इनको किसी भी तरीके से अफगानिस्तान से बचा के लाना ही पड़ेगा इंडियन एयरफोर्स और indian army को, क्योंकि ये भारत के जवान हैं, देश की शान है। इन्होंने तीन साल तक तब इंडियन एम्बेसी की रक्षा की, इंडियंस की रक्षा की जब इंडिया को सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी। इन्होंने हर एक आतंकवादी हमले से भारत को बचाया है, भारतीयों को बचाया है, इंडियन एम्बेसी को बचाया है। जब इनको लाने की ज़रूरत है इंडिया वापस, तब हम पीछे नहीं हट सकते। इंडियन एयरफोर्स ने उसके बाद एक मिनट भी वेस्ट नहीं किया। इंडियन एयरफोर्स की फ्लाइट उड़ी इंडिया से और सीधा जाके अफगानिस्तान के काबुल एयरपोर्ट में उतरी और सबसे पहले ढूंढा गया इन तीन वीरों को। इन तीन वीरों को, माया, रॉबी और बॉबी को पिकअप किया गया वहाँ से। और तब भी जब indian army गई उनको रेस्क्यू करने, तब भी वो इंडियन एम्बेसी में खड़े थे, इंडियंस की रक्षा कर रहे थे। उनको तुरंत इंडियन एम्बेसी के बाहर से रेस्क्यू किया गया, इंडियन एयरफोर्स के फ़्लाइट में रखा गया उनको और वहाँ से सीधा उनको इंडिया ले आया गया। इंडिया के जामनगर एयरपोर्ट में उनको ले आया गया और वहाँ से उनको कैनाल में रखा गया। रॉबी, Bobby और Maya को अब चार से पाँच हफ्ते तक, दो महीने तक डॉग कैनल में रखा जाएगा। इंडियन वेदर से उनको एडजस्ट होने का वक्त दिया जाएगा। उसके बाद उनकी नेक्स्ट पोस्टिंग होगी छत्तीसगढ़ में, जहां पे ये तीनों नक्सल्स के खिलाफ लड़ेंगे। तो indian army, Indian air force को thank you कि उन्होंने इन तीनों का योगदान, के नाइन आर्मी का योगदान नहीं भूला। सबसे बड़ा thank you S S Deswal को, जिन्होंने indian army, Indian air force को ऑर्डर दिया कि जान पे खेल के हो या फिर किसी भी कीमत पे हो, किसी भी कीमत पे ये तीनों इंडिया वापस आने चाहिए। खाली इंडिया ही नहीं, अमेरिका ने भी अपने डॉग्स के लिए बहुत ज़्यादा चिंता जताई। जो, जो भी डॉग्स अमेरिका के अफ़गानिस्तान में डिप्लॉयड थे, उनके लिए स्पेशल सीट बुक किया गया फ़्लाइट में और स्पेशल सीट में बैठ के अमेरिका के डॉग्स अफ़गानिस्तान से यूएस वापस गए। अमेरिका ने भी अपने सारे डॉग्स को अफ़गानिस्तान से रेस्क्यू किया और उनको यूएस वापस ले गए। तो दोस्तों, अगर आपको हमारे के नाइन रेजिमेंट पे गर्व है तो नीचे सैल्यूट ज़रूर लिखे कमेंट बॉक्स में, और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जय हिंद।